दोस्तों अगर आपके पोदे में बिल्कुल भी गिरोध नहीं हो रही है तो आप इस चीज को सिर्फ और सिर्फ एक मुठ्टि डाल दीजिए आपके पोदे में नई पत्यानी शुरू हो जाएंगी और आपके पोदे की रुगी हुई गिरोध भी दुबारा से सुरू हो बहुत बहुत जादा नहीं हो रही है तो मैं आपको बताता हूं एक सीग्रेट जो यहाप को अपने घर में जरूरल लेका आने चाहिए इस चीज को डालने से आपके पोदे में जो मतलब नई पत्या नहीं आती है ग्रोथ नहीं होती है या फिर फलफूल नहीं लगते हैं तो इसको डालने से आपके पोदे में वह सभी समझ से खत्म हो जाएंगी क्योंकि दोस्तों यह आप देख पार होंगे यह हमारे पास है केज़वा खाट जिसे हम बर्मी कमपोश्ट भी बोलते हैं तो दोस्तों बर्मी कमपोश्ट हालागी आपको नरसरी में असानी से मिल जाएगी लेकिन अगर आप अच्छी क्वालिटी के लेके आते हैं तो इसका रिजल्ट भी आपको ऐसा ही देखने को मिलेगा तो बर्मी कमपोश्ट खाट डालने में लागा रखा है अगर हमें बर्मी कमपोईट इस पोदे में डालनी होगी तो कितने डालनी होगी इसमें अगर हम 15 दिन में दो मुठी खाथ भी डालेंगे तो हमारा पोदा अच्छी तरीके से चलता रहेगा इसी तरीके से ग्रीन ग्रीन पत्या भी आना सुरू हो इसके गंबले का साइज सिर्पोईटिव 6 इंच का है तो इसमें हम कितने डालेंगे इसमें आधा मुठी डालेंगे तो 15 दिन में अगर हम एक बार ढालेंगे तो हमारा पोदा है इसी तरीके से ग्रीन हो जाएगा इसकी ग्रोध जो है दुबारा से स्टाइट हो जाएगी नामसे आथयान होँगे जो हमारे लकिर होता है जो कैश के अद हमारी हाथ है जो साथी दोस्तों इसमें पतनी हैं केचवा क्या हमारा सब्सपेख गेरा होती है उस बुह के लाध होगा करेंगे how ERIC हुआ होती है तो इसको आप अपने налीरे को's!". एसमें कोई ही क्या हमाल नहीं क्या जाता है यहाल्यार पिर वाना कम आपको बर्मिंग कंपोस्ट नहीं मिलेगी अगर आपके घर के असपास आपको कोई भी नरसरी में ना मिले तो इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्टन में दे दूँगा आप वहां से भी इसको पर्चेस कर सकते हैं तो उम्मीद करता हूं वीडियो आपको प